नमस्कार, मैं हूं दीपिका, आप देख रहे हैं देश का सबसे भरोसेमंद digital news channel VK news. G20 summit को लेकर आपने हर छोटी से बड़ी चीज खबरों के माध्यम से देखी, लेकिन एक चीज है जो आपने न शायद देखी और ना ही आपको दिखाया गया होगा। दरअसल देश की राजधानी दिल्ली में G20 शिखर सम्मेलन से पहले अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने एक मजहबी अनुष्ठान किया, लेकिन उस पर किसी ने ना कोई बवाल किया और ना कोई सवाल किया। वहीं भारत में प्रधानमंत्री मोदी या मुख्यमंत्री योगी जैसे राजनेता जब भी कोई राजनीतिक कार्य से पहले पूजा पाठ या धार्मिक अनुष्ठान करते हैं तो वामपंथियों से लेकर खुद को सेक्युलर कहने वाले सभी धड़े पीछे पड़ जाते हैं, क्योंकि मूल में हिंदू धर्म होता है और हिंदू धर्म का विरोध ही लेफ्ट लिबरल गैंग का मुख्य एजेंडा है। अब चाहे वो संसद में सेंगोल की स्थापना हो, राम मंदिर का शिलान्यास, काशी विश्वनाथ या महाकाल कॉरिडोर का उद्घाटन या प्रधानमंत्री मोदी द्वारा किसी मंदिर में पूजा पाठ, तब तब यही सेक्युलर गैंग ये सिखाने जरूर आता है कि राष्ट्र का कोई धर्म नहीं होता, राष्ट्र सेक्युलर होता है। जबकि अमेरिकी राष्ट्रपति के ईसाई पादरी को बुलाकर विशेष प्रार्थना और भोज के आयोजन से उन्हें कोई समस्या नहीं है, क्योंकि विरोध तो केवल सनातन धर्म का ही होना है, उसको नीचा दिखाना है, उसके अलावा बाकी सब सेक्युलर है। जैसा कि इन दिनों आप देख ही रहे होंगे कि सनातन का अपमान करने का कुछ लोगों ने ट्रेंड बना लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नई दिल्ली में G20 शिखर सम्मेलन के 2 दिवसीय बैठक से पहले भारत में अमेरिकी दूतावास के अधिकारी ये सुनिश्चित करने में लगे रहे कि बैठक से पहले जो बाइडेन की इच्छा अनुसार हॉली कम्युनियन सर्विस का आयोजन कराया जा सके। इसके लिए दिल्ली के ईसाई मजहबी आयोजन के प्रमुख फादर निकोलस डायस से एक हफ्ते पहले ही संपर्क कर सब कुछ तय कर दिया गया। बताया जा रहा है कि फादर निकोलस डायस जो बेनोलीम गोवा के रहने वाले हैं और 3 दशकों से अधिक समय से विभिन्न ईसाई मजहबी आयोजनों और देशों के लिए काम कर रहे हैं। उन्होंने शिखर सम्मेलन शुरू होने से पहले ही प्रार्थना सेवा के लिए राष्ट्रपति बाइडेन के अनुरोध को पूरा करने में लग गए। इसी के लिए 9 सितंबर 2023 सुबह लगभग 9 बजे father Dias hotel ITC Maurya में थे, जहां राष्ट्रपति बाइडेन के साथ एक छोटे अमेरिकी प्रतिनिधिमंडल ने 30 मिनट की पवित्र भोज सेवा में भाग लिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जो खबर सामने आई है उसके मुताबिक कहा जा रहा है कि राष्ट्रपति बाइडेन इस मामले में बिल्कुल स्पष्ट थे कि वो अपने 2 दिवसीय G20 कार्यक्रम की शुरुआत भारत मंडपम में पवित्र यूचरिस्ट और प्रार्थना के साथ शुरू करना चाहते हैं। वहीं फादर निकोलस डायस ने भी मीडिया को बताया, हमने मिलकर प्रतिभागियों के साथ साथ शिखर सम्मेलन की सफलता और उन वैश्विक मुद्दों के लिए प्रार्थना की जिन पर G20 शिखर सम्मेलन में चर्चा होनी थी। अमेरिकी राष्ट्रपति ने एक संक्षिप्त बातचीत में उनको बताया कि कैसे उनकी दादी का उनके जीवन और कैथोलिक पालन पोषण का बहुत बड़ा योगदान है। फादर ने अमेरिकी राष्ट्रपति को उपहार में बेबेनिका यानी कि गोवा का एक पुर्तगाली व्यंजन भी भेंट किया, जो भारत में ईसाई मजहब के जड़ों, प्रभाव और सांस्कृतिक पहचान का प्रतीक है। साथ ही उन्होंने भारत के तटीय राज्यों तक पहली बार सेंट फ्रांसिस जेवियर द्वारा कैसे ईसाई धर्म पहुंचा इसकी भी चर्चा की। इतना सब कुछ हुआ वो भी विश्व के एक सबसे शक्तिशाली राष्ट्र के मुखिया, जिसने एक वैश्विक शिखर सम्मेलन से पहले भी अपनी ईसाई पहचान और मजहब के अनुकूल आचरण को विदेशी धरती पर भी नहीं छोड़ा। लेकिन इस पर ना कहीं कोई बवाल हुआ और ना सोशल मीडिया पर ही कोई चर्चा देखने को मिली, क्योंकि कट्टरपंथियों की नजर में यहाँ डेमोक्रेसी और राष्ट्र का धर्म जैसी बात ही नहीं है। वहीं आपको याद होगा ये गैंग कब कब बवाल नहीं मचाता, चाहे वो संसद भवन में पहली बार प्रवेश से पहले मंगलाचरण हो, राम मंदिर का शिलान्यास, काशी विश्वनाथ या महाकाल कॉरिडोर का उद्घाटन हो, अयोध्या में दिवाली सहित कई मंदिरों के जीर्णोद्धार के बाद उद्घाटन भी शामिल है। सनातन पर हमला करने वाले अब इस मामले पर क्या बोलेंगे, हमें कमेंट बॉक्स में जाकर आप अपनी राय जरूर दें। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर आप जो भी सोचते हैं वो भी हमें जाकर बताएं। और इस खबर में इतना ही, बाकी बड़ी खबरों के लिए आप देखते हैं VK NEWS. नमस्कार।
VK NEWS, राष्ट्र के नाम।